नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैया लाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with KL sir में। दोस्तों आज फिर आपके सामने हाजिर हूं रीट ईवीएस का मॉडल पेपर 16 लेकर। दोस्तों ये रीट ईवीएस का 16वां मॉडल पेपर है। इससे पहले 15 रीट के मॉडल टेस्ट पेपर ले चुका हूं। अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आप उन्हें जरूर देखिए। उसका लिंक आपको इस वीडियो के आई बटन पर मिल जाएगा। साथ ही इस जगह आपको उसकी playlist मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी playlist का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों इस टेस्ट में कुल 30 प्रश्न हैं जो कि रीट लेवल 1 की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप 30 में से 20 या 20 से ऊपर सही करते हो तो यकीन मानिए आपकी तैयारी बहुत बढ़िया है। तो अंत तक बने रहिए और आखिर में कमेंट में जरूर बताकर जाना कि आपके कितने सही हुए और आपको प्रश्न कैसे लगे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना है। चलिए दोस्तों पहला प्रश्न है, उदयपुर तथा भीलवाड़ा जिले में मिलने वाले खनिज हैं जस्ता, सीसा, चांदी एवं तांबा। जस्ता, जिप्सम, गार्नेट एवं सोना, सीसा, चांदी, टंगस्टन एवं तांबा, चांदी, रॉक फास्फेट, टंगस्टन एवं जिप्सम। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर 1 जस्ता, सीसा, चांदी एवं तांबा। यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 2, राजस्थान के किस जिले में पेट्रोलियम निकाला जाता है? बारां, भरतपुर, जोधपुर, बाड़मेर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर 4 बाड़मेर। बाड़मेर में पेट्रोलियम निकाला जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 3, चंद्र ग्रहण होता है जब पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच होती है। चंद्रमा पृथ्वी एवं सूर्य के बीच होता है। सूर्य पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच होता है। पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा सीधी रेखा में होते हैं। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर 1 पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच होती है तब चंद्र ग्रहण होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 4, राष्ट्रीय पशु है मोर, शेर, बाघ, चिंकारा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर 3 बाघ। बाघ राष्ट्रीय पशु है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 5, निम्न में से कौन सा कथन सही है? एकल परिवार में दहेज प्रथा सामान्य बात है। एकल परिवार में बाल श्रम सामान्य बात है। दहेज तथा बाल श्रम सामाजिक बुराइयां हैं। दहेज तथा बाल श्रम शहरों में सामान्य बात है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर 3 दहेज तथा बाल श्रम सामाजिक बुराइयां हैं। यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर 3। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 6, मानव शरीर हड्डियों का ढांचा मात्र रह जाता है, इसका कारण है लंबे समय तक तंबाकू ग्रहण करने से, लंबे समय तक शराब का सेवन करने से, परिवार के लोगों द्वारा नशा करने से और परिवार के लोगों द्वारा तंबाकू ग्रहण करने से। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है।
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, लंबे समय तक तंबाकू ग्रहण करने से मानव शरीर हड्डियों का ढांचा मात्र रह जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर सात, कौन सी सामग्री घर बनाने में काम नहीं आती है? सीमेंट, लोहा, पत्थर, स्कूटर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, स्कूटर। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, ऊन प्राप्त होती है भेड़, ऊंट एवं याक के बालों से, भेड़, शेर एवं ऊंट के बालों से, ऊंट, हाथी एवं खरगोश के बालों से, गाय, बकरी एवं भेड़ के बालों से। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, भेड़, ऊंट एवं याक के बालों से ऊन प्राप्त होती है। विकल्प नंबर एक यहाँ पर अपने सही होगा। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, बंदर, शेर तथा चूहे के घर क्रमशः है घोंसला, पेड़ एवं गुफा, गुफा, बिल एवं पेड़, पेड़, गुफा एवं बिल, बिल, पेड़ एवं गुफा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर देखते हैं। बंदर पेड़ पर रहता है, शेर गुफा में रहता है और चूहा बिल में रहता है। तो विकल्प नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, चित्र दे रखा है, निम्न को सावधानी से देखिए। उपरोक्त यातायात संकेत का अर्थ है मुख्य सड़क, संकड़ी पुलिया, रेलवे फाटक, खराब सड़क। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, खराब सड़क, यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर ग्यारह, छोटी माता एवं रेबीज रोग का कारण होता है वायरस, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, निमेटोड। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, वायरस। छोटी माता और रेबीज रोग जो है वायरस के कारण होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर बारह, हम भोजन करते हैं एवं पाचन होता है, इस पचित भोजन के उपयोगी पदार्थों का अवशोषण होता है आमाशय की दीवार से, छोटी आंत्र की दीवार से, वृहद आंत्र की दीवार से, यकृत में। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, छोटी आंत्र की दीवार से। छोटी आंत्र की दीवार में पचित भोजन के उपयोगी पदार्थों का अवशोषण होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तेरह, पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन बनाते हैं। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में निम्न आवश्यक होते हैं ऑक्सीजन, जल, सूर्य का प्रकाश एवं पर्णहरित। ऑक्सीजन, शर्करा, सूर्य का प्रकाश एवं जल। कार्बन डाइऑक्साइड, जल, सूर्य का प्रकाश एवं पर्णहरित। कार्बन डाइऑक्साइड, शर्करा, जल एवं सूर्य का प्रकाश। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, सूर्य का प्रकाश एवं पर्णहरित, यहाँ पर सही आंसर है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है 33 डिग्री सेल्सियस, 38 डिग्री सेल्सियस, अंठानवे पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस, सैंतीस डिग्री सेल्सियस। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य या देश राजस्थान के जैसलमेर तथा श्री गंगानगर जिलों से लगा हुआ है? गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा, पाकिस्तान। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, पाकिस्तान। पाकिस्तान जो है गंगानगर और जैसलमेर दोनों जिलों से लगा हुआ है। इधर अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सोलह, प्रथम कृत्रिम उपग्रह का नाम था भास्कर, आर्यभट्ट, रोहिणी, एडुसेट। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, आर्यभट्ट। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है इक्कीस मई, सत्ताईस मई, पांच जून, चौदह नवंबर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, पांच जून। पांच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर अठारह, जलीय जंतुओं में श्वसन होता है फेफड़ों द्वारा, पुस्तक फुफ्फुस द्वारा, वायुकोश द्वारा, गलफड़ों द्वारा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, गलफड़ों द्वारा। जलीय जंतुओं में गलफड़ों द्वारा श्वसन होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, राष्ट्रीय झंडे के बारे में निम्न कथनों का सावधानी पूर्वक अवलोकन कीजिए। सबसे ऊपर केसरिया रंग त्याग एवं बलिदान का प्रतीक है, बीच में सफेद रंग शांति का प्रतीक है, मध्य में चक्र शांति एवं खुशहाली का प्रतीक है, नीचे हरा रंग शांति एवं खुशहाली का प्रतीक है। उपरोक्त कथनों में निम्न सत्य है, एक चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन सत्य है और चार गलत है, एक दो चार सत्य है और तीन गलत है, दो तीन चार सत्य है एवं एक गलत है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर केसरिया रंग त्याग और बलिदान का प्रतीक है, यह सही कथन है। बीच में सफेद रंग शांति का प्रतीक है, यह भी सही है। मध्य में चक्र शांति एवं खुशहाली का प्रतीक है, यह गलत है दोस्तों, क्योंकि जो चक्र है वो प्रगति का प्रतीक है। नीचे हरा रंग शांति एवं खुशहाली का प्रतीक है, यह भी सही है। तो एक दो और चार सही है और तीसरा गलत है, तो विकल्प नंबर तीन यहाँ पर अपने सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर बीस, सूर्य नगरी नाम है जयपुर का, जैसलमेर का, बाड़मेर का, जोधपुर का। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, जोधपुर का। सूर्य नगरी जोधपुर का उपनाम है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर इक्कीस, वातावरण के अनुरूप पौधों एवं जंतुओं में पाए जाने वाले शारीरिक लक्षणों को कहते हैं अनुकूलन, परजीविता, रूपांतरण, इनमें से सभी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, अनुकूलन। वातावरण के अनुसार पौधों में पाए जाने वाले शारीरिक लक्षण अनुकूलन कहलाते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बाईस, हमारे राज्य का पक्षी अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? सवाई माधोपुर, अलवर, भरतपुर, उदयपुर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, भरतपुर।
राज्य का पक्षी अभ्यारण्य केवलादेव घना विहार भरतपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर तेईस, निम्न में से कौन सा कथन वायु के संबंध में सही नहीं है? वायुयान उड़ते हैं, वायु में भार होता है, वायु स्थान घेरती है, वायु में रंग होता है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, वायु में रंग होता है। ये गलत कथन है दोस्तों, वायु में कोई रंग नहीं होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौबीस, घड़ी में स्प्रिंग में संग्रहित ऊर्जा है, यांत्रिक ऊर्जा, ऊष्मा ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, यांत्रिक ऊर्जा। यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक, यांत्रिक ऊर्जा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पच्चीस, पीने के पानी में रोगाणुनाशक डालते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट तथा क्लोरीन, पोटेशियम क्लोराइड तथा क्लोरीन, सोडियम क्लोराइड तथा ऑक्सीजन, पोटेशियम सल्फाइड तथा क्लोरीन। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, पोटेशियम परमैंगनेट तथा क्लोरीन। यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर छब्बीस, मूल्यांकन का उद्देश्य है अनुशासन बनाए रखना, केवल परीक्षा करवाना, केवल प्रश्न पत्र करवाना, अधिगमकर्ता की उपलब्धि जानना एवं सुधार करना। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, अधिगमकर्ता की उपलब्धि जानना एवं सुधार लाना। यहाँ पर मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य होता है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्ताईस, निम्न में से कौन सी क्रिया विज्ञान शिक्षण में पाठ्य सहगामी है? विज्ञान क्लब, श्रव्य दृश्य सामग्री, पाठ्य पुस्तक, श्यामपट्ट। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, विज्ञान क्लब। यहाँ पर जो है विज्ञान शिक्षण में पाठ्य सहगामी है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अट्ठाईस, पानी में से अशुद्धि, दही से मक्खन, गेहूं से छोटे कंकर आदि को अलग करने की क्रिया को कहते हैं मिश्रण, पृथक्करण, छानना, ऊर्ध्वपातन। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, पृथक्करण। यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर उनतीस, निम्न में से कौन सा कथन सही है? श्रव्य दृश्य सामग्री छात्रों के लिए उपयोगी है। चार्ट एवं ग्राफ श्रव्य दृश्य सामग्री है। चार्ट का प्रयोग केवल सामाजिक विज्ञान में किया जाता है। शिक्षण में कुशलता के लिए श्रव्य दृश्य सामग्री महत्वपूर्ण नहीं है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, श्रव्य दृश्य सामग्री छात्रों के लिए उपयोगी है। ये यहाँ पर सही कथन है। चलिए दोस्तों अगला और आखिरी तीसवां प्रश्न, उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। तीसवां प्रश्न है, परीक्षण की वास्तविक रचना से पूर्व उसकी प्रारंभिक जांच कर लेनी चाहिए। इस प्रारंभिक जांच को कहते हैं परीक्षण की योजना बनाना, परीक्षण की तैयारी, पायलट स्टडी, अंतिम प्रारूप। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, पायलट स्टडी। यहाँ पर सही आंसर होगा। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो में नए टेस्ट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।